दोस्तों, यहाँ पर आज मैं आपको ampere से रिलेटेड एक छोटी सी जानकारी दे रहा हूँ। ये जो आप मल्टीमीटर यूज़ करते हैं येलो वाला, इसमें जो ampere का ये सेक्शन होता है ये सिर्फ डीसी ampere को चेक करने के लिए होता है। और डीसी जब ampere आप चेक करते हैं तो वहाँ पर कैसे, और एसी ampere चेक करते हैं तो वहाँ पर कैसे चेक करेंगे। काफ़ी लोग सोचते हैं कि डायरेक्ट हम प्रोब्स को लगाएंगे तो ampere चेक हो जाएगा। दोस्तों ये जो है गलत मेथड होता है। Ampere हमेशा सीरीज में चेक किया जाता है। और जो एसी ampere होता है, आपने देखा होगा, एसी ampere को चेक करने के लिए क्लैंप मीटर जो है यूज में लिया जाता है। क्लैंप मीटर को आप यूज कर सकते हैं। बट ये जो मल्टीमीटर होता है इसमें एसी ampere को चेक करने के लिए भी यहाँ पर सेक्शन दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं ये आपका एसी ampere को चेक करने का सेक्शन है और ये डीसी ampere को। इस मल्टीमीटर की खास बात ये है। तो आज हम ampere को चेक करना सीखेंगे। इस मल्टीमीटर से कैसे चेक करते हैं, सीरीज में हमेशा चेक किया जाता है। काफ़ी लोग क्या सोचते हैं कि डायरेक्ट हम इन प्रोब्स को 220 वोल्ट सेक्शन में लगाएं, 220 वोल्टेज में डाल देंगे तो एसी चेक, एसी का ampere चेक हो जाएगा। ये गलत मेथड होता है। हमेशा जो ampere चेक होता है सीरीज के माध्यम से चेक होता है। आपने कभी-कभी आपने जो है ये बैटरीज में जब डीसी ampere चेक करने की काफ़ी लोगों ने कोशिश करी भी होगी, ampere सेक्शन में रखा और इसको हमने ampere में शिफ्ट किया और ऐसे किया तो ये प्रोब्स हमारी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है। आपने, आप में से कुछ लोगों ने ज़रूर किया होगा, जिन्हें ये ट्राई किया, कमेंट करके ज़रूर बताना। डायरेक्ट ampere को चेक नहीं किया जाता, हमेशा लोड में ampere को चेक किया जाता है, यानी कि सीरीज में लगा के ampere को चेक किया जाता है। वैसे ही ये जो बल्ब है इसका ampere आज हम चेक करेंगे तो किस तरीके से करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। मैंने यहाँ पर वायरिंग वगैरह पूरी यहाँ पर दिखाता हूँ आपको। इस बल्ब को मैंने सीरीज में कनेक्ट किया है, यानी कि ये प्लग है और यहाँ पर एक बल्ब है और बीच में वायर को मैंने इस तरीके से कट कर लिया है ताकि यहाँ पर इन दोनों में मैं इसके दो प्रोब्स लगा सकूँ। मैं अभी आपको डायग्राम भी एक बना के दिखा दूंगा किस तरीके से मैंने कनेक्ट किया। पहले मैं इसको प्लग लगा लेता हूँ, ठीक है। प्लग लगा के मैं आपको दिखाना चाहूँगा। अब यहाँ पर देखिए मैंने प्लग लगा लिया है और ये दो वायर टच करूँगा तो ये बल्ब जल जाएगा। ये देखिए इस तरीके से जहाँ पे बटन, बटन लगाया जाता है वहाँ पर भी मैंने जोड़ लिया है। अब इसका जो ampere चेक करना है वो आसानी से हम कर लेंगे। तो ये देखिए इसको हमने ampere के सेक्शन में रखा है, एसी ampere, क्योंकि एसी में काम कर रहा है 220 वोल्ट में, तो ampere के सेक्शन में रखा है और इसको हम 10 ampere पे शिफ्ट करेंगे। इस वाले प्रोब को 10 ampere पे शिफ्ट करेंगे और कॉमन को यहीं पे लगे रहने देंगे। अब यहाँ पर ampere चेक करते हैं, इसका कितना ampere ये बल्ब ले रहा है।
देखिए सीरीज में हमेशा, अब वहाँ पर देख सकते हैं कितना Ampere ले रहा है, 0.27 Ampere ले रहा है। आप इससे वाटेज का भी पता कर सकते हैं, बल्ब के वाटेज का भी पता कर सकते हैं, यानी कि ये बल्ब कितने वाट का है ये आसानी से पता कर सकते हैं। चलिए मैं आपको बता दूं किस तरीके से पता करना है। आप वोल्टेज चेक कीजिए, एक्यूरेट अभी कितना वोल्ट आ रही है वो चेक कीजिए, और उसके बाद आप जो यहाँ पर Ampere ले रहा है उसको और वोल्टेज को गुणे कर लीजिए। अभी वोल्टेज कितना ले रहा है मैं चेक करता हूँ। चलिए अभी एक्यूरेट कितना वोल्ट आ रहा है, मैं इसको एसी 700 पे सेट करता हूँ और इस तरीके से करके यहाँ पर शिफ्ट करके वोल्टेज चेक करना चाहूँगा। ये अभी कितना वोल्ट आ रहा है, अभी हमारा एक्यूरेट 216 वोल्ट आ रहा है, 216 वोल्ट आ रहा है। और इसको हम Ampere पे शिफ्ट कर लेते हैं अब, और Ampere कितना ले रहा है देखिए, एक्यूरेट ये 0.27, 216 को 0.27 के साथ आप गुणे कर लीजिए, ये बल्ब का वाटेज निकल के आ जाएगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, जिसका सबसे पहला और सही आंसर होगा मैं उसकी कमेंट को पिन कर लूँगा। 216 को 0.27 से गुणा कर लेना, ठीक है, उतने वाट का यहाँ पर ये बल्ब है। एक्यूरेट नहीं भी बता सकता है, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाएगा, क्योंकि आ, अगर हम 220 वोल्ट में इस बल्ब को चलाते हैं तब एक्यूरेट वाट इसका निकल जाएगा। बट अभी 220 वोल्ट नहीं है, अभी है कितना 216 वोल्ट, क्योंकि वोल्टेज अप डाउन हो जाती है। एक बार फिर से मैं आपको दिखा दूं, Ampere पहले दिखाता हूं इसका, 0.27 Ampere ले रहा है, 0.27 Ampere. एंड वोल्टेज अभी कितना आ रहा है, वोल्टेज अभी आ रहा है 217। ऊपर नीचे होता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप 216 या 217 को 0.27 से गुणे करके उसका आंसर लिख लीजिएगा कमेंट पे। उतना ही एम, उतना ही वाट का ये बल्ब है, ठीक है, लगभग। वैसे मैं आंसर नहीं बताऊंगा, ये आंसर आप खुद देंगे। तो इस तरीके से बल्ब का वाट निकाला जाता है। तो आज मैंने आपको बता दिया Ampere को चेक कैसे किया जाए। सिर्फ यही वाला मल्टीमीटर Ampere को चेक करता है, अदर ये वाले मल्टीमीटर में आप एसी Ampere चेक करने का कोशिश ना करें, वरना मल्टीमीटर ख़राब हो जाएगा। बाकी इस मल्टीमीटर को चलाने का डिटेल वीडियो मैंने बनाया है, उसको जरूर वीडियो छोटा सा बट आपके लिए बहुत नॉलेजफुल है, लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you so much.